Hello guys, क्या हालचाल आप सबके। My name is G V Singh, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ लेकर कोई भी लेक्चर नहीं। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक न्यू time-Table, क्योंकि आपको पता है कि अभी पोस्टपोन हो चुका है पेपर और कुछ आइडिया नहीं कि कब होने वाला है। तो ऐसा लग रहा है कि दो ढाई महीने लेट हो गया है। तो उस दो ढाई महीने में हमारी प्रिपरेशन कैसी रहनी चाहिए, अब उसमें करना क्या चाहिए बेसिकली हमें। देखो, इससे पहले मैंने एक टू मंथ्स की स्ट्रेटजी बनाई थी, आप चाहो तो वो भी फॉलो कर सकते हो। बिल्कुल वैसी ही कुछ स्ट्रेटजी मैं यहाँ भी डिस्कस कर देता हूँ। लेकिन अगर कोई बंदा उस स्ट्रेटजी को ऑलरेडी फॉलो कर रहा है तो गाइज वो अपनी स्ट्रेटजी बिल्कुल टूटने मत दे, क्योंकि वो बहुत अच्छी स्ट्रेटजी मैंने बताई थी जो वायबल थी। और वो बंदे अब इस स्ट्रेटजी में थोड़ा सा इस स्ट्रेटजी से एडिशंस ले सकते हैं उसके लिए, ठीक है गाइज। उसमें मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारी चीज़ें बताई थी, तो वैसी ही कुछ चीज़ें इसके अंदर भी हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना डिले के मैं यहाँ पे आपको स्क्रीन के साथ बता देता हूँ ताकि आपको ईजिली सब समझ में आ जाए कि मैं बताना क्या चाहता हूँ। हर एक चीज़ जो मैं आपको डिलीवर करना चाहता हूँ वो आप तक ईजिली पहुँच जाए। उसमें मैंने आपको क्या बताया था गाइस, उसमें मैंने आपको बताया था कि मैथ्स जो है यार, वो आपके पास उस टाइम पे मैंने बोला था कि बहुत ज़्यादा समय नहीं है, तो आप क्या करना, तीन के मल्टीपल में लगा लेना क्वेश्चंस या दो के मल्टीपल में लगा लेना, क्योंकि उससे क्या होगा, जैसे टू सेकंड क्वेश्चन लगा लिया, फिर फोर्थ लगा लिया, फिर सिक्स्थ लगा लिया, तो जो भी आपकी बुक है, ठीक है, किरण है या राकेश सर की बुक है, उसमें आप दो के मल्टीपल में या तीन के मल्टीपल में लगा लेना अपनी स्पीड के, अपनी सुविधा के अनुसार, ठीक है। लेकिन लगाने ज़रूर हैं प्रीवियस ईयर, उससे आपकी स्पीड भी बढ़ेगी, एक्यूरेसी भी बढ़ेगा, और कंटेंट तो आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, या कहीं से भी आप और ले रहे हैं तो ठीक है, जहाँ से भी ले रहे हैं कंटेंट को भी इम्प्रूव करना है। ये तीन चीज़ों पे आपको फोकस रखना है। तो मैथ्स को कम से कम देखिए, वैसे तो हमें टारगेट बेस्ड स्टडी करनी चाहिए, मतलब कि आज अगर आपने ये ठान लिया है कि मेरे को अगले तीन दिन में या चार दिन में प्रॉफिट लॉस ख़त्म करना है तो वो करना ही है, ठीक है। तो कुछ लोग होते हैं वो ड्यूरेशन बेस्ड स्टडी करते हैं, कुछ लोग होते हैं वो टारगेट बेस्ड, मतलब इस हफ्ते का आपका टारगेट है कि आपको प्रॉफिट लॉस या फिर उसके साथ साथ एक और चैप्टर, वो दो चैप्टर ख़त्म करने हैं, तो ये आपका एक हफ्ते का टारगेट है। आप जैसे मर्जी कीजिए, चाहे ज़्यादा टाइम दीजिए चाहे कम दीजिए, लेकिन ख़त्म ज़रूर करना है, ठीक है। एक तो ये स्ट्रेटजी होगी, एक होगी स्ट्रेटजी कि हम बोल रहे हैं कि तीन घंटे पढ़ लिया, चार घंटे पढ़ लिया, एक ये स्ट्रेटजी होगी। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये भी कर सकते हैं आप, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ ठीक लगती है तो ये हो गई डेली बेसिस की स्ट्रेटजी। लेकिन एक जो मैं वीकली अभी बताने जा रहा हूँ, तो आप वीकली बेसिस वाली फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। डेली बेसिस वाली जो मैंने है वो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उसमें मैंने बता रखी है, अगर आप वो फॉलो करना चाहते हैं वो कीजिए, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। यहाँ पे मैं थोड़ी टारगेट बेस्ड बता रहा हूँ, ठीक है। वीकली, ये है वीक का प्लान। तो अगर आप वीक में ये स्ट्रेटजी को कुछ इस तरह से प्लान करेंगे तो ये ईजी रहता है, कन्वीनियंट रहता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम जो हमारा वो होता है ना कि टाइम कि हम इस तीन घंटे में ये पढ़ेंगे, उस दो घंटे में ये, वो हम कई बार कर नहीं पाते, हम बोरिंग फील होने लग जाते हैं। दो दिन फॉलो करते हैं, तीन दिन फिर छोड़ देते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसीलिए मैंने टारगेट बेस्ड स्टडी इसका नाम रख दिया है, ठीक है। टारगेट आपका क्या है कि एक वीक है अगर आपके पास, ठीक है, एक वीक है, उसके अंदर आपको दो टॉपिक्स कोई भी मैथ्स के, अगर वो टॉपिक्स छोटे हैं, जैसे प्रॉफिट लॉस है वो ख़त्म हो सकता है, ठीक है, ऐसे ही उसके साथ आप कोई और कंपाइल कर लीजिएगा, जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट है, कोई इतना बड़ा टॉपिक तो है नहीं है, तो आप कंपाउंड इंटरेस्ट कर सकते हैं। इस तरह से आपने वीकली बेसिस पे करना है कि एक हफ्ते में मेरा टारगेट है, मुझे ये चीज़ ख़त्म करनी ही करनी है। आपको एक हफ्ते का रखना है, एक हफ्ते का रखिए, एक दो दिन एक्स्ट्रा का रखना है। अगर आप थोड़े स्लो हैं, स्लो रनर हैं, तो आप एक दो दिन एक्स्ट्रा रख लीजिए, ठीक है। आठ दिन की स्ट्रेटजी रख लीजिए, नौ दिन की रख लीजिए, लेकिन जो रखिए उसको फॉलो बाय हार्ट कीजिएगा और उसमें कंप्लीट करने की कोशिश कीजिएगा। अब चाहे एक और बात मैं बता दूं कि अभी अगर टाइम बढ़ा है तो आप ये मत सोचिए कि आपने अब तक जो पढ़ा है वो ज़ीरो से आप फिर से स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आप फिर से वापस जाके सारी चीज़ें स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो बिल्कुल गलत कर रहे हैं। जहाँ से आपकी स्टडी चल रही है उसी को रिज्यूम कीजिए। ये मत सोचिए कि अगर टाइम बढ़ गया तो आप बच्चों के अंदर ये थिंकिंग आ जाती है नहीं यार मेरे को पिछला भी ढंग से नहीं आता फिर से वापस जाता हूँ। तो अगर आप इस तरह से कर रहे हो तो वो गलत हो जाएगा। पहली बात तो आपको शुरू से ही सही से पढ़ना चाहिए था, ऐसा होना ही नहीं चाहिए कि आप शुरू से मोटा मोटा पढ़ रहे हो और आपको अच्छे से कंसेप्ट क्लियर ही नहीं है, फिर वो गलत है। जब कंसेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं होते तभी वापस बंदा जीरो पे जाता है, ठीक है, कि हाँ मैं दोबारा से पढ़ लेता हूँ। लेकिन अभी ऐसा बिल्कुल मत करना क्योंकि पेपर कभी भी हो सकता है, तो आप अपनी तैयारी को फुल रखिए। तो अभी आपको यही करना है कि हफ्ते के अंदर दो टॉपिक्स कोई भी उठा के कवर करो मैथ्स के अंदर, ठीक है। ये टारगेट बेस्ड स्टडी दे दी है मैंने। इंग्लिश में अगेन वही, इंग्लिश में एक वीक का टारगेट क्या है, एक वीक में आपने सोच लिया कि मुझे दो चैप्टर ख़त्म करने हैं, या रूल्स के, देखो रूल्स के इतने मुश्किल नहीं होते हैं, रूल्स के आप तीन भी कर सकते हैं कि रूल्स के नाउन, प्रोनाउन ये और एडजेक्टिव, ये तीनों मेरे को ख़त्म करने हैं इस हफ्ते, ठीक है। तो आप इस हफ्ते कंप्लीट कीजिए और उसके बाद अगर आपको लगता है कि नहीं भी हो रहे हैं तो दो ढाई दिन एक्स्ट्रा लेके उसको ख़त्म करने की कोशिश कीजिए, लेकिन ऐसा मत कीजिए कि आप एक हफ्ते की जगह दो हफ्ता ले लिया उसके लिए, वो फिर गलत हो जाएगा, फिर आपका सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं होगा। फिर ऐसे ही उसके अंदर नेक्स्ट वीक आप रखिए कि डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, एक्टिव, पैसिव मुझे कंप्लीट करने ही करने हैं, दोनों करने हैं विद क्वेश्चंस, ठीक है। तो इस तरह से ये होगी इंग्लिश की स्ट्रेटजी और हर वीक आप ऐसे टारगेट बेस्ड स्टडी कीजिए। जनरल स्टडीज़ की मैंने लास्ट टाइम भी लास्ट वीडियो में टारगेट बेस्ड ही बताई थी, उसमें मैंने आपको क्या बताया था कि एक हफ्ते में आप कर लीजिए फिजिक्स ख़त्म, एक हफ्ते में केमिस्ट्री, एक हफ्ते में आप बायो और एक हफ्ते में आप पॉलिटी। मैंने आपको बताया था कि अगर ये कर लेंगे तो चार हफ्ते में आपका ऑलमोस्ट सारा जीएस का बहुत बड़ा पोर्शन ख़त्म हो जाएगा। और उसके बाद भी अगर टाइम बचता है तो ज्योग्राफी या हिस्ट्री में से उठा लेना, ये बताया था। और मैंने बोला था कि लास्ट के जो दस दिन होंगे उसमें हम मेन फोकस किस पे रखेंगे, करंट अफेयर्स पे रखेंगे, ठीक है। तो करंट अफेयर्स लास्ट के दस दिन सफिशेंट होते हैं उसके लिए, तो वो अभी करने की कोई एज सच रिक्वायरमेंट नहीं है। तो ये जो है ये एक वायबल है स्ट्रेटजी, ठीक है। ये जो जीएस की स्ट्रेटजी मैं बता रहा हूँ बहुत वायबल है, ठीक है। अभी आप एक हफ्ते के अंदर यार फिजिक्स कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि फिजिक्स को नहीं कर सकते हैं, आपको टाइम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि एक घंटा पढ़ के आपकी फिजिक्स हो जाएगी, अगर आप सोचो कि एक एक घंटा पढ़ के हो रही, नहीं वो नहीं होगा, दो घंटे तो कम से कम देने पड़ेंगे, ठीक है। हर रोज़ अगर दो घंटे दोगे तो तब जाके शायद ख़त्म होगी, तब भी हो सकता है एक दो दिन एक्स्ट्रा ही लग जाए।
ऐसे ही फिर केमिस्ट्री और फिजिक्स तो स्टिल थोड़े छोटे हैं, बायो उससे ज़्यादा बड़ा है, ठीक है, और पॉलिटी भी बहुत बड़ा है, तो इन दोनों में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन ऐसा है कि दो महीने के अंदर अंदर ये काफ़ी ख़त्म हो जाएंगे और बहुत सारा टाइम आपके पास एक्स्ट्रा भी बच जाएगा, जिसके अंदर आप अपना ज्योग्राफी या हिस्ट्री को भी कर सकते हैं। इकोनॉमिक्स कराने देना अनलेस और अनटिल कि आप ऑलरेडी इकोनॉमिक्स में कुछ माहिर हैं, ठीक है, तो फिर वो एक अलग बात है। रीजनिंग में आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि रीजनिंग में ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होती है, हाफ एन आवर बहुत है। इसमें मैं कोई टारगेट नहीं दूंगा आपको, इसमें मैं बोलूँगा कि आधा घंटा लगाना, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपको लग रहे हैं उनको आधा घंटा करो, सफिशेंट, that's all. और मॉक की बात करें तो एक देना है अभी आपको मॉक, मॉक देना है आपको वंस इन ए वीक, ठीक है, क्योंकि लास्ट का जो मंथ होगा तब फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी मॉक देने की, लेकिन अभी कोई ऐसा इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो अभी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी हफ्ते में एक मॉक दीजिए, क्योंकि मॉक से कभी भी आपका स्कोर नहीं बढ़ सकता, क्योंकि उससे कंटेंट बिल्ड नहीं होता, वो स्पीड में हेल्प कर देगा, एक्यूरेसी में हेल्प कर देगा, ठीक है, तो प्रेशर मैनेजमेंट में हेल्प कर देगा, टाइम मैनेजमेंट में हेल्प कर देगा, लेकिन कंटेंट बिल्डिंग में हेल्प नहीं कर सकता मॉक। तो इसीलिए आपको मॉक अभी नहीं ज़्यादा देने, हफ्ते में एक सफिशेंट है, ठीक है। अगर आप ज़्यादा ही तेज स्टूडेंट हैं तो आप दो दे सकते हैं, उससे ज़्यादा बिल्कुल मत दीजिएगा। आप कंटेंट बिल्डिंग में ज़्यादा टाइम स्पेंड कीजिए और सेल्फ स्टडी ज़्यादा कीजिए, ठीक है। और बाकी मैं आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें तो दे ही रहा हूँ यार, जितनी मैक्स टू मैक्स आप तक डिलीवरी हो सकती है उन चीज़ों की वो आ रही है। अभी देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट भी मैंने शुरू कर रखा है, बहुत सारे ऑलरेडी चैप्टर इतने सारे करवा चुका हूँ, उनके शॉर्टकट बता चुका हूँ, टफ क्वेश्चंस बता चुका हूँ, तो वो कीजिए आप, ठीक है, वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। उनको करने के बाद जब आप प्रीवियस ईयर लगाएंगे तो आपको फटाफट से क्वेश्चंस सॉल्व होते जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, एकदम मक्खन की तरह चलोगे, ठीक है। तो ये थी कुल मिला के स्ट्रेटजी, और या फिर कहेंगे हम time-Table, इसको आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने कभी भी आज तक कोई हार्ड time-Table नहीं दिया, हमेशा ऐसा time-Table दिया कि जो फ्लेक्सिबल और वायबल हो, ऐसा नहीं कि हवा में तीर मार दिया कुछ भी। ऐसा time-Table दिया है जो वायबल है, फ्लेक्सिबल है, आप अपने अकॉर्डिंग सेट करके उसको बहुत ईजीली स्कोर कर सकते हैं और अपने टारगेट्स को पूरा कर सकते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए खूब दबा के, बेल आइकन जो साथ में सब्सक्रिप्शन के बटन क्या है उसको दबा लीजिएगा लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए। और जो हमारे क्रैश कोर्स वगैरह चले हुए हैं तो वो तो आप देख ही रहे होंगे, ठीक है। ज्योग्राफी आकिब सर अभी लेने शुरू करेंगे, केमिस्ट्री ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है, मैथ्स मैं पढ़ा ही रहा हूँ, तो वो सब देखिए और आपका बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोर इंप्रूव होगा, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए take care, good bye guys.